जदयू पार्टी के अंदर बहुत सारी गलतफहमियां इस वक्त पली हुई हैं। ठीक ऐसे ही एक गलतफहमी upendra kushwaha को लेकर के भी हो रही थी। माना ऐसा जा रहा था कि upendra kushwaha भी बिहार सरकार में मंत्री बनाए जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उसके बाद कुशवाहा नाराज होकर दिल्ली चले गए, यह भी खबर चली। अब नाराज कुशवाहा जब बिहार लौटे तो उन्होंने पहले ही साफ कर दिया कि आखिरकार क्यों दिल्ली गए थे और क्या खास वजह थी, क्यों मंत्री नहीं बनाया गया या नहीं बने। नमस्कार, मेरा नाम है अभिषेक तिवारी और आप देख रहे हैं Bole Bharat. बिहार में महागठबंधन की सरकार बनी, उसके बाद बहुत कुछ बदला। उम्मीद यह थी कि upendra kushwaha की किस्मत भी बदलेगी और अब नई किस्मत नया इतिहास लिखेगी, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। हर कोई यह उम्मीद लगा रहा था कि upendra kushwaha को भी मंत्री बनाया जाएगा। उम्मीद तो यहां तक लगा दिया जा रहा था कि upendra kushwaha शिक्षा मंत्री बनाए जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उसके बाद upendra kushwaha का दर्द सलका, upendra kushwaha पटना छोड़, अ, बाहर चले गए। उसके बाद जब पटना में आए हैं तो नीतीश कुमार को लेकर के उन्होंने बहुत कुछ एक लंबा चौड़ा पोस्ट सोशल मीडिया पर लिख डाला है। क्या है वो आपको दिखाएंगे, लेकिन क्या पूरी बात आपको पता है? upendra kushwaha जब नीतीश कुमार और मोदी दोनों का उन्होंने जो जब साथ छोड़ा तो शिक्षा का बिगुल बजाते फिरते फिरने लगे। कई बार डाकबंगला चौराहे पर पुलिस की लाठियां भी खानी पड़ी, शिक्षा के लिए कहीं भी धरने पर बैठ जाते थे। अब वही upendra kushwaha अगर बिहार में शिक्षा के मंत्री बना दिए जाएंगे तो उम्मीद था कि अब जो बिहार है शिक्षा के मामले में और बेहतर करेगा, लेकिन देखिए पासा पलट गया। मंत्रालय जो शिक्षा विभाग है वो आरजेडी के खाते में चली गई। upendra kushwaha मंत्री नहीं बन पाए। एक बार फिर उनका दर्द सोशल मीडिया पर छलका है और देखिए क्या कुछ upendra kushwaha लिख रहे हैं। अपने सोशल मीडिया पर पोस्ट करते हुए upendra kushwaha ने लिखा है, मेरे लिए पद बड़ा नहीं, मिशन बड़ा है, आइडियोलॉजी बड़ी है। बिहार से बाहर होने के कारण मेरे बारे में अनेक तरह की भ्रामक एवं अनाप शनाप खबरें प्रचारित की गई और की जा रही हैं। ऐसी अनर्गल बातों को हवा देने वाले महानुभावों को यह मालूम होना चाहिए कि अपने पूरे राजनीतिक जीवन में कभी भी पद नहीं मिलने पर upendra kushwaha ने नाराजगी नहीं जताई, बल्कि कई बार अपनी नाराजगी जताने के लिए बड़े-बड़े पदों को लात मार दिया है। इतिहास गवाह है, मेरे लिए पद बड़ा नहीं, मिशन बड़ा है, आइडियोलॉजी बड़ी है और इसी आइडियोलॉजी को बर्बाद करने की हो रही साजिश को नाकाम करने के एक खास मिशन में मैंने अपनी पार्टी का विलय जदयू में करने का फैसला लिया, क्योंकि हमारे साथ सभी साथी का निष्कर्ष था और यह है कि राज्य ही नहीं पूरे देश के स्तर पर श्री नीतीश कुमार एकमात्र ऐसे कर्मठ अनुभव और साफ छवि के नेता हैं जिनके नेतृत्व में इस विचारधारा को बचाया और आगे बढ़ाया जा सकता है। अतः मैं यह बात ऐलानिया तौर पर कहना चाहता हूं कि आज की तारीख में पार्टी संगठन के लिए काम करना हमारे लिए सबसे बड़ा धर्म है। ऐसे में मेरा पक्ष जाने बिना मंत्री नहीं बनने पर नाराज होने वाली बात करने वाले महानुभावों, मुझे मुझ पर कृपा कर लीजिए प्लीज। अब यह आग्रह किया गया है, लेकिन इसी में इन्होंने साफ-साफ लिखा है कि इनके बारे में अनर्गल बातें जो हैं वो प्रचारित की जा रही है। और इन्होंने एक और बात लिख दिया है कि इनको मिशन पर रखा गया है। तो upendra kushwaha अब जदयू के लिए मिशन मोड पर है और इस मिशन मोड को लेकर के upendra kushwaha लगातार अब पार्टी को संगठनात्मक मजबूती देने के लिए काम करने लगे हैं। हालांकि एक सवाल upendra kushwaha से हमारा अब भी है, जो शख्स पहले अलग-अलग जगहों पर घूम-घूम कर शिक्षा की अलख जगाने के लिए सरकार का खिलाफत करते रहा है और जब वो सरकार का भागीदार बनने जा रहा है तो ऐसे में अगर उसको उसी की जिम्मेदारी दे दी जाएगी जिसका वो खुले तौर पर विरोध करते रहा है, जिसके लिए रोडों पर लाठियां खाता रहा है, तो क्या वो बेहतर नहीं बना सकता है? अब ये तो आप ही बताएंगे कुशवाहा जी, जो कुछ भी होगा आप ही के ऊपर छोड़ते हैं। जब भी मुलाकात होगी यह सवाल आपके लिए जरूर रहेगा और रहेगा तो काफ़ी पुख्ता साबुतों के साथ आधारभूत ढंग से रहेगा, ताकि आप भी जरा लपेटे में आइए। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही रहने दीजिए, आगे होगी फिर हमारी मुलाकात करेंगे नए सिरे से बात। नमस्कार।